अस्सलाम अलेकुम वर रहमतुल्लाही वर बरकातू दोस्तो मैं डॉक्टर मुहमद शकील शमसी नभी मुंबई से आपके लिए यह आडियो बनाते हुए काफी लोग मुझे जानते होंगे और काफी लोग मुझे नहीं जानते होंगे मैं वो ही डॉक्टर शकील हूँ जिसके इंग्लिश किताब तिबिन अभी लिखी वी है और मुझे अभी कुछ दिन पहले यह पता चला कि बहुत से लोग मेरे नाम पर प्रेजेंटेशन और कुछ चीजे आपको भेजते हैं तिबिन अभी के तालुक से लोगने हैशन और उस पे वो होता है उनका जखीरह और उनका प्रेजेंटेशन उस पे आवाज भी मेरी नहीं है और उस पे आड्रेस और नाम मेरा दिया जा रहा है तो मैं आपको बता दूँ मैं जो भी प्रेजेंटेशन भेजता हूँ वो आडियो के शकल में वाटसप पे या तो फिर यूट्यूब पे बस इसके अलावा मैंने कभी कोई स्लाइट शो प्रेजेंटेशन नहीं बनाया जी मैं डारेक्ट आडियो अपनी शकल दिखा के आपको भेज़ता हूँ और आज मैं यह भी इसलिए बता रहा हूँ आप मेरी शकल और मेरी आवास को अच्छे से देख लिजे अगर यही आवास आप सुने तो समझ लिजे मेरी वीडियो है और मेरी आडियो है और अगर यह आवास दूसरे किसी की हो और नाम मेरा ले तो प्लीज आप उसको यकीन न करें ऐसी मुझे अभी एक बड़ी कंप्लेंड आई है और पता चल रहा है कि वो कौन लोग थे क्या थे खेर चाने दिजे आज मैं आपको खाने पीने के उपर नभी सल्लेट आलाई सलम के उपर कुछ मैं आपको जरूरी बाते आसान चीज़ों में बताऊंगा पहले मैं शुरू कर लोग हुआ अजिम भाणाजिव लगाद दोस्तों हम लोग ने बहुत बार सुना है कि हुजरु अपाक सब्सक्राइब सर्म जो है चीज़ों को दो एक थंडी गिजा और एक गरम गिजा या थंडी तासी रखने वाले और गरम तासी रखने वाले को मिला कर खाया करते थे जैसे के कलिंगर और खजूर को मिला के खाया करते थे कभी कलिंगर और ककड़ी मिला के खाया करते थे कभी सुकी खजूर को जुब्द हदीस में लफ्द जुब्द आता है जुब्द जो है कहते हैं घी को या बटर को यानि चिकनाई तो सुकी खजूर को चिकनाई के साथ थ्वल किसी चिकनाई से लगा के खाते थे कभी शहत को पानी में मिला के पीते थे कभी खजूर को पानी में भिगा के और उसको पानी पिया करते थे कभी मुनक का यानि हदीस में जबीब आया है मुनक के को पानी में भिगा के उसको पिया करते थे कभी गुगल गोंद जो होती है उसको पानी में भिगा रात को पानी में भिगा के सुबा पिया करते थे इस तरह की बहुत सारी चीज़े हैं जो हम लोग उज़र पक्सुसम मिला के कि नोश फरमाया करते थे और हज़रत आईशा की एक हदीस भी जो मेरे किताब में है कलिंगर के लेसन में और खजूर के लेसन में आपको मिल जाएगी कि एक चीज दूसरी चीज की गरमाई को और दूसरी चीज उसकी थंड़क को यानि कलिंगर जो है खजूर की गरमाई को खतम करता है और खजूर की गरमाई जो है कलिंगर को कलिंगर की थंड़क को खतम करता है अब यहाँ पर हमको कन्फूजन क्या होता है कन्फूजन यह होता है कि कौन सी गिज़ा थंड़ तासीर वाली है और कौन सी गिज़ा जो है वो गनम तासीर वाली है हमको कैसे पता चले आम लोगों को सब लोग तो nutritionist होते नहीं सब लोग तो doctor होते नहीं सब ने तो technician के उबर पढ़ाई की नहीं होती even doctors को भी यह चीज़ पता नहीं होती है कि उनके पढ़ाई में यह चीज़ नहीं है तो मैं आपको बहुत आसान तरीके से आपको बता देता हूँ अब क्या करिए अब देखो आप भेना गौर से एक चीज़ देखिए अल्ला के रसूल सल्लावता अलाई सलम खजूर और कलिंगर साथ में खाया करते थे ठीक है अब साथ में खाने का मतलब उसका रेशियो बराबर होना चाहिए जैसे आपने तीन खजूर खाई तो उसके सामने जो है पांच या छे तुकड़े चोटे चोटे कलिंगर के ले ले अब आप साथ खजूर खाते हैं तो आट दस चोटे चोटे तुकडे कलिंगर एसा नहीं के एक बड़ा तुकड़ा कलिंगर का साथ में खा ले अल्लागर रसूल ने कभी भी कोई चीज की excessive use जादा इस्तेमाल कभी नहीं किया अब आप कलिंगर को और खजूर को बहुत ध्यान से देखेंगे तो खजूर खुश्क होती है उसमें पानी कम होता है ठीक है वो calories में high होती है और कलिंगर जो है उसमें पानी ज़्यादा जब कलिंगर काटते है उसमें पानी टपकता है ठीक है उसमें पानी ज़्यादा होता है तो लेहाज़ा कलिंगर जो है वो तर चीज, गीली चीज moisture वाली, उसमें water contain जादा, और dates जो है, खजूर जो है, उसमें water contain कम है, तो ये दुनों एक दुसरे के opposite हो गए, एक दुसरे के खिलाफ हो, एक दुसरे के opposite हो गए opposite is the only right word which I think I should use here तो उनों एक दुसरे के opposite है कलिंगर, खजूर से opposite है और opposite कलिंगर से खजूर है ठीक है, अब अल्ला के रसूल कभी ककड़ी और खजूर साथ में खालिया करते थे, ठीक है ककड़ी भी गीली चीज है पानी है उसके अंदर, ठीक है water contains जाद है, और खजूर जो खजूर को पानी में बिगा कर उसका पानी बिया करते थे अब पानी खूद एक तर चीज है लिक्विड है, और खजूर में लिक्विड की कमी है तो उसको उसमें बिगा देना और उसकी खजूर की लिक्विडिटी को दूर कर देना दूनों एक दूसरे के opposite पानी और खजूर दुनों एक दूसरे के opposite मुनका ले ले लेजे मुनका भी खुश्क होता है और पानी जहोतार है उसमें बिगा के और उसको पिया करते थे और बिगाने का एक फाइदा किया है कि उसका जो एक्स्ट्रेक्ट है उसका जो extract है वो पानी में मिल जाता है तो उसको हजम होने में बहुत फाइदा होता है अभी रमजान शरीफ आ रहे हैं तो रमजान शरीफ में आप ऐसा कर सकते हैं रोजा खोलने से तीन चार गंटे पहले 5-6 गंटे पहले कुछ खजूरों को पानी में बिगो दें और बाद में चान कर उस पानी को पी ले या चाय तो पानी भी पी ले और थोड़ा खजूर भी आप जो है रोजा खोल ले मैं आगे आपको और बताऊंगा पहले आपको एक्स्प्लेइन कर दूँ कि अपोजिट दो अपोजिट चीज़ों को अल्लाकर सो इस्तेमाल किया करते है आपकी आसानी के लिए अगर आपको गरम तासीर और थंडी तासीर नहीं पता चलती है modern science में उसको acidic और alkaline चीज कहते है acidic चीज जिसको कहते है जिसमें acids level जिसमें प्रोटीन ज़्यादा होता है और alkaline उसको कहते है जो 7 pH से उपर होता है उसको alkaline कहेंगे और जो 7 pH से नीचे होता है उसको alkaline उसको acidic कहेंगे खेर यह थोड़ा आप लोगों के लिए समझना थोड़ा मुश्किल है मेरी नई किताब Encyclopedia में सब डीटेल में लिखी भी है अगर आपके पास वक्त हो तो ठीक है नई वक्त हो तो खाली आपकी आउडियो सुन दीजी तो मुनक के एक उल्ला के रसूल पानी के से बिक्रों के पिया करते थे दूनों एक दूसरे के opposite है शहद, चिकना, गाड़ा उसको अल्ला के रसूल पानी में मिला के पिया करते थे पानी, पतला और लिक्विड दूनों को मिला दे थे तो दूनों एक दूसरे के opposite है गुगुल गोंध जो है वो सक्त होती है, कड़क होती है जो पेड़की गोंद होती है गूगुल नाम की उसको आल्ला करसूल पानी में मिला के पानी में रात को भिगा दिया करते हैं उसको पी लेते हैं और इलाज में बीते बिरला बिरू frumus बिरू ने इसलिए इसको इसका इस्तिमाल करने होका है ठीक है और जबीब यानि मुनक का भी पानी में भीगा कर उसको इस्तेमाल करेंगे तो वो भी मोतदिल हो जाती है यानि दो आपोसित चीट को साथ में मिला दिया एक मिला आप अपनी गिजाओं में इस चीज़ की आदत डालें कि दो सामने ओपोसिट चीज़ आप इस्तेमाल करें अब सवाल एक ये आता है कि खाना खाने के दोरान पानी पीना चाहिए याने बहुत साले सवाल लोग मुझे से पुछते हैं तो मैं आज आपको इसका जवाब देता हूँ आप सपोस करोए एक खीमा और रोटी आप खा रहे हैं खीमा खुश्क होता है रोटी भी खुश्क होती है तो दो खुश्क चीज़ों को मिला कर आप खा रहे हैं तो ये दो गलत कर रहे हैं लेकिन अब आपको कीमा रोटी बहुत पसंद है, आप उसको छोड़ नहीं सकते हैं, आप बोलेंगे डॉक्टर साब ने तो हमारे कीमा रोटी पर पावंधी लगा थी, कीमा पावंधी लगा थी, खास करके मंबई के लोग सुबा नाश्टे में कीमा पावंधी पसंद करते ह हैं अब उस वक्त को आप उसको मोतदिल किसे करेंगे तो मोतदिल करने के लिए सबसे अच्छी जो चीज है वो है पानी ठीक है सबसे अच्छी चीज नेच्रल चीज है वह पानी तो लेहाजा आपने दो रोटी खाई और थोड़ा खीमा खाया या आपके खुश गीजा बन गई दोनों तो उसके सामने आपको पानी पीना है ठीक है तो अब पानी आपको कितना पीना है दो रोटी अगर आपने खाई है तो आपको आदा से पोना ग्लास पानी पीना है तो यह आपको मोते दिल कर देगा तो यह आपके लिए उस खीमे के साथ पानी पीना, पानी को सुन्नत समझ कर उसको मोते दिल करने के लिए पीना यह आपके लिए सुन्नत हुआ क्योंकि अल्ला के रसूल एक दो अपोजित चीज़ को साथ में इसने माल किया करते हैं अब आजाए ये पतले सालन पर ठीक है अब आप पतला सालन लेते हैं पतला सालन सूप जैसा और रोटी तो रोटी खुश के पतला सालन तो खुद पानी है तो उसमें पानी बहुत है आपने चूर के खायए अल्ला कलिए लिचा होताई एक प्याला आपने सालन का लिया पतला सूप का लिया उसमें आपने रोटी डलने के बाद आपने तो छोड़ी दिर तक रोटी भीगो ने दिया अब वो रोटी जो خुष्क थी वो तर बन गई और सालन भी तर तो ये एक ट॥नीज गिसा बन गई जो आपने अपने पेट में जाने से पहले प्याले में उसको नूटलाइस कर लिया यानि पेट को जो काम करना था वो आपने प्याले में कर दी खाया और प्याले में वो हो गया, अब जो है आप उसको खाईए, तो अल्दा का सुरू कोई चीज बहुत पसंद थी, चलो अगर आप ये नहीं कर सकते हैं, आपका सालन पतला है, तो आप शुरूए में अच्छे से रोटी को डूबयों के खाईए, उसमें पानी पीने की कोई तो ये आपके लिए हो गया, अब समझो आप गाड़ा सालन खा रहे है, ग्रेवी, मंचुरियन ग्रेवी है, गाड़ा है, और गाड़ा ग्रेवी और रोटी, रोटी खुश और ये गाड़ा, ठीक है, उस टेम पे आप क्या करोगा, आप खाओगे बड़े मजे से उसमें ल आपकी खाने की गिज़ा ऐसी होने चाहिए, जो ना बहुत गाड़ी हो, ना बहुत पतली हो, मीडियम हो, बहुत पतली होगी या थोड़ी पतली होगी चल जाएगा, लेकिन बहुत गाड़ी ना हो, क्यों कि हम जो भी कुछ खाते हमारे पेट को उसको हजम करना होता है, अ और मैं आपको यह बद बताऊँगा, आप अच्छे से खाईए बीजे और पेड़ भर के कभी मत खाईए, यह सुन्दत के खिलाफ है और बहुत से लोग इस पर objection उठाते हैं, जब देखो दोक्टर साब एक ही बात करते हैं, पेड़ भर के मत खाऊ, पेड़ भर के मत खाऊ, लेकिन आपका पेड़ भर के खाना आपको बीमार कर रहा है, आपको डारेक्ट डॉक्टर के बार बार लेके जा रहा है, तो इसलिए बोलते हैं, वरना मुझे तो कोई तकलिफ नहीं, आप अपने पैसे से काते हैं, अपने घर पे खाते हैं, तकलिफ तो मुझे कुछ नही वाला आपको बीमार मिलेगा या बहुत जादा खाने वाला आपको बीमार मिलेगा लेकिन एक ऐसा अदमी जो बहुत मीडियम खाना खाता हूं ना जादा ना कम सुनत तरीकी से वो कभी आपको बीमार ने मिलेगा हमेचा सिहत मन मिलेगा उसके physics पतली दूबली रही है, आजकल पतले दूबले होने का बहुत दौर है, तो वो इसाब से आप खाना कम खाए, अच्छी गिज़ा खाए, अच्छी गिज़ा खाने पर रोक नहीं किये तो खैर मेरा आज का मौज़ू ये था कि आपको अगर समझ में नहीं आता है कि कौन सी गिज़ा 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 जो है ठंडी है, अभी दई, दई को लेके बहुत से लोगह कहते है दई थंडा है, बहुत से लोगह कहते है गरम है, अच्छी वो र iPD है अच्छी है, अब आप क्या करोगे उसमे, किसकी बात मनोगे, तो अल्ला के रसूल जब भी जब अल्ला के रसूल बहुत बार बुरी का दूड पीते तो उसमें पानी मिला करें करते देखिए, दूड गाड़ा लिक्विड और उसके गाड़ेपन को थोड़ा सा पतला करने के लिए उसमें चिकनाट को कम करने के लिए पानी मिला के पिया करते थे तो ये पेड के लिए कितनी आसानी हो जाती पानी और दूनों एक दूसरे के ऑपोजिट है दूनों लिक्विट है लेकिन वो दूनों लिक्विट भी एक दूसरे के दूरे हर चीज की acidity को कम कर देगी और अगर acidity कम ना करें तो उसको ठंडा नहीं करेगी उसकी potency को ठंडा नहीं करेगी उसको गरम ही रहने उसको neutralize करेगी गरम से उसको neutralize normal कर देगी देखे अब अल्लाग रसुल की बात है हमको क्या पता चले बकری का दूद पी थे उसमें पानी मिला लिया करते खजूर खाते तो पानी में भीको के खजूर काते खजूर के बारे में आपको एक बात बताओ मा आशा सिद्धि करना अदर की हदीस है आपको हदीस के सब रेफरेंस मेरे किताब में मिल जाएंगे सब लेसेंज के अंदर हदीस के रेफरेंस अच्छे से पूरे बुक नंबर, वॉलियूम नंबर किताब नंबर, इंग्लिश हदीस का नंबर और अरेबिक हदीस का नंबर भी दिया हुआ आप देख सकते हैं तो लेहाज अल्ला के रसूल के लिए रात को कुछ खजीरे, कुछ खजूरे पानी में भीगा दिया करती है और सुबा अल्ला के रसूल उसका पानी पिया करते है और जो सुबा भीगा जाती है अल्ला के रसूल को शाम को पी दे यानि अगर पीना होता था तो एक 10-12 घंटे का गया प्रते हैं रात को खजूर को पानी में बिगा दें और उसको पी दें लेकिन रोजाना नहीं करना ही है अब इसका मतलब यह नहीं कि डॉक्टर साफ ने बुला था रोज कभी एक दिन आप खजूर का पानी पी लीजे दूसरे दिन आप मुनक के और खजूर किया किसी और चीज को साथ मे नहीं बिगाना है एक ही किसम की खजूर लीजे उसको बिगाए आज आपके पास अजवा खजूर अजवा बिगाए आपके पास बर्नी है बर्नी बिजा दिए आपके पास कल्मी है तो कल्मी ही बिजाए चार-पाच खजूर एक साथ मिक्स करके मत लीजे पिर आप उसको प लिगावा पानी गर्मी के अंदर आपको बहुत जल्ली nutrition और energy source बंदर जैसे हम लोग O.R.S. पीते हैं फ्रेश हो जाते हैं उससे ज़्यादा खचुर का पानी पीने में आप फ्रेश हो जाएंगे रमजान शरीफ भी आ रही है तो लेहाजा में आपको मेरा बताने का मकसद य पंदरा मिटों के लंबा होते जा रहा है ज्यादा वीडियो लंबा बन जाए तो लोगों को पसंद नहीं आता है लोग सुनते हैं बस इतना याद रखे आपके गिजा में अगर कोई सूकी चीज है तो उसको तर चीजों से घीली चीजों से mix कर दीजे कोई गाड़ी चीज तो सामने कोई तर चीज से उसको मुलावीच यानी उसको उससे mix करके खाइए ठीक है तो आज अगर आपको पड़को पस इतनी knowledge नहीं है कोई बात नहीं है कोई बात नहीं है अब रोजाना कितनी चीज़े खाते है कितनी की knowledge रखेंगे कितनी के बारे में research करेंगे बस उस देख लेजिए आंक से और उसको आपको सूकी दिखती है तो उसको तर से इस्तेमाल कर लेजिए और अगर तर है तो उसको सूकी से इस्तेमाल कर लेजिए अगर बहुत ही सूकी है जैसे चुआ रहा है तो उसको थोड़ा बटर या थोड़ा सा गी से फ्राई करके या गी से ल वीडियो लंबा होगा है उसके लिए माफी चाहता हूँ असलाम अलेकम रहमतुल्लाई वबरकातू दूआ में याद आगें दूसरे से शेयर करें